Hello everyone, this side Monika Yadav, hope you all good. आज की इस वीडियो में मैं आपको एट्थ क्लास की सेल्फ प्रैक्टिस 14 करवाऊंगी। इससे पहले के सभी चैप्टर मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, उन वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिल जाएगा। चलो अभी एक्सरसाइज करते हैं। ये एक्सरसाइज हमारी Probability की है। Probability का एक बार रूल याद कर लीजिए, पूरी एक्सरसाइज में आपको काम आएगा। Probability इक्वल्स टू होता है नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स, जो हमें चाहिए ना क्वेश्चन में पूछे गए हैं उसको फेवरेबल आउटकम्स कहते हैं, upon total number of possible outcomes, जितने भी पॉसिबल आउटकम्स हो सकते हैं वो, ठीक है। फॉर एग्जांपल, आप कोई कॉइन को टॉस कर रहे हो और आपको बताना है कि हेड आने की Probability क्या है। यहाँ पे हम लिखते हैं Probability, ब्रैकेट में ना जो इवेंट हमें चाहिए उसका लिखते हैं, जैसे कि ये मैंने यहाँ लिखा हेड, ठीक है। एक कॉइन है, आप जब उसको टॉस करोगे तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम क्या होगा, या तो हेड आएगा या टेल आएगा, इसलिए बार से नीचे टू, ठीक है। और आपको चाहिए क्या, हेड चाहिए। हेड आने के चांस क्या है, सिर्फ वन है, इसलिए बार से ऊपर वन, और हेड की Probability क्या हो गई है, one upon two. I think अब आपको क्लियर होगा। चलो अभी एक्सरसाइज पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, a die is rolled once, what is the probability of rolling three, seven and even number, a prime number. अगर डाई को उछाला जाए तो हमें Probability बतानी है थ्री आने की कितनी होगी, सेवन आने की, या इवन नंबर आने की, या प्राइम नंबर आने की। अलग-अलग हमें निकाल के देना है। डाई या जिसको हम डाइज भी बोलते हैं, आप लोगों ने सभी ने देखी, इसलिए मैंने पिक्चर भी लगा दी ताकि आप आसानी से समझ सको। जब आप एक डाइज उछालते हो तो आपके पास क्या-क्या आउटकम्स आ सकते हैं, इसमें क्या लिखा होता है, वन टू सिक्स तक नंबर होते हैं ना। तो यहाँ पे हम लिखेंगे a die has six faces marked with, जिन पे लिखा होता है, क्या लिखा होता है, नंबर लिखा होता है, marked with number one two three four five six, six तक नंबर लिखे होते हैं ना। तो total number of possible outcomes क्या आ गया है, सिक्स।
अगर एक बार हम उसको उछालेंगे तो सिक्स ही हमारे पास आउटकम्स आते हैं। अब ए पार्ट हम करते हैं चांस ऑफ गेटिंग थ्री या फेवरेबल आउटकम भी हम लिख सकते हैं। थ्री इक्वल्स टू वन, ठीक है। Probability किसकी निकालनी है, थ्री की, तो दैट इज इक्वल टू क्या होगा, फेवरेबल आउटकम्स। फेवरेबल आउटकम्स क्या है हमारा, थ्री आने के चांस क्या है, one upon total number of outcomes क्या है, सिक्स। तो थ्री की Probability हो गई वन अपॉन सिक्स। चलो अभी बी पार्ट करते हैं। बी में हमें सेवन की Probability निकालनी है, तो पहले हम लिखते हैं chance of getting a seven. Seven आने के चांस कितने हैं, देखो डाइस में सेवन होता ही नहीं है, इसलिए सेवन आने के चांस जो है ज़ीरो है। ओके, और टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितना था हमारा, एक से छः तक नंबर आते हैं ना, तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स हमारा सिक्स था। अभी हम Probability ऑफ सेवन निकाल के देंगे तो वो क्या होगा, फेवरेबल आउटकम्स जो कि ज़ीरो है upon total number of outcomes जो कि सिक्स है, ज़ीरो अपॉन सिक्स इसकी Probability होगी। और हम ज़ीरो भी लिख सकते हैं, ओके, क्योंकि ज़ीरो को किसी से डिवाइड करते हैं तो ज़ीरो ही आता है, दैट्स वाई इसकी Probability ज़ीरो है। सी पार्ट में हमें Probability निकालनी है इवन नंबर की। द इवन नंबर्स आर जो कि एक डाइज में आते हैं वो क्या है, टू then four then six, ठीक है, सिक्स तक के ही नंबर होते हैं ना, और इवन नंबर उनमें से थ्री है। यहाँ पे हम लिखते हैं नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स कितना हो गया, ये तीनों ही नंबर हमारे फेवरेबल आउटकम्स है, इसलिए फेवरेबल आउटकम्स है थ्री और टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितना है सिक्स। देन हम यहाँ पे लिखेंगे Probability ऑफ इवन नंबर।
That is equal to three upon six और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो वन अपॉन टू आता है। ये हमारा आंसर है। चलो अभी डी पार्ट करते हैं। प्राइम नंबर कौन कौन से होते हैं वन टू सिक्स के बीच में? वन प्राइम नंबर नहीं होता, टू होता है हमारा, थ्री होता है और फाइव होता है। प्राइम नंबर वो जो या तो अपनी टेबल में आते हो या सिर्फ वन की टेबल में आते हो। बट एक चीज़ याद रखना, वन कभी भी प्राइम नंबर नहीं होता। नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स कितने हो गए, इनको काउंट करोगे तो कितने हो गए हैं ये थ्री, और total number of outcomes six थे। अब हम Probability निकालेंगे, किसकी निकाल रहे हैं हम, प्राइम नंबर की, इसलिए ब्रैकेट में भी प्राइम नंबर लिख देंगे। ओके, इक्वल का साइन लगाएंगे। थ्री है प्राइम नंबर और टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितना है सिक्स, इसको भी सिंप्लीफाई करेंगे तो वन अपॉन टू आएगा। इसकी भी Probability क्या है one upon two. Second question देखिए, रमेश चूज करता है कोई डेट रैंडमली अप्रैल के महीने में पार्टी के लिए, तो हमें Probability बतानी है सैटरडे आने की क्या Probability है। सबसे पहले हम लिखते हैं total number of outcomes, number of possible outcomes. अप्रैल के महीने में कितने दिन होते हैं थर्टी, थर्टी के थर्टी हमारे टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स है। सेकंड क्वेश्चन के ए पार्ट में हमें Probability बतानी है सैटरडे आने की, तो यहाँ पे हम लिखते हैं नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स। आप ध्यान से कैलेंडर को ऑब्जर्व करोगे, देखो सैटरडे आने के चांस कितने हैं, फोर चांस है, तो हमारा फेवरेबल आउटकम्स क्या है फोर। अब हम Probability बताएंगे, किसकी बता रहे हैं, इसमें ब्रैकेट में लिख देंगे सैटरडे की। देखो सैटरडे आने का फेवरेबल आउटकम्स फोर है और total number of outcomes thirty है, इसलिए फोर अपॉन थर्टी। और इसको हम सिंप्लीफाई करें तो ये टू की टेबल से कट रहा है, टू टू ज़ा टू फिफ्टीन ज़ा टू अपॉन फिफ्टीन। ठीक है जी। बी पार्ट करते हैं इस क्वेश्चन का। टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स वही थर्टी रहेगा। बी में हमें संडे आने की Probability बतानी है। संडे के लिए देखो कितनी डेट्स है, फोर डेट्स है, तो फेवरेबल आउटकम्स कितने हैं, चार है, इसलिए फेवरेबल आउटकम्स में हम फोर लिखेंगे। अब हम Probability बताएंगे इसकी, किसकी बता रहे हैं अभी हम, संडे की, इसलिए ब्रैकेट में हम संडे लिखेंगे। ओके, संडे आने के चांस कितने हैं? फोर। और टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितना है? थर्टी। इसको सिंप्लीफाई करोगे तो वही टू अपॉन फिफ्टीन आएगा। अभी इस क्वेश्चन का सी पार्ट करते हैं। Total number of possible outcome thirty ही रहेगा। अभी हमारे फेवरेबल आउटकम्स क्या है? सैटरडे और संडे दोनों मिलाकर हमें काउंट करने हैं। इन दोनों डेज की डेट देखोगे तो आपको फेवरेबल आउटकम्स पता चल जाएगा कितने हैं, एट है। चार संडे आते हैं, चार ही सैटरडे आते हैं, तो फेवरेबल आउटकम्स में इसमें क्या आएगा? एट। यहाँ अब हम Probability निकाल देते हैं, सैटरडे और संडे, मैं शॉर्ट फॉर्म में ही लिख रही हूँ, okay. That is equal to eight upon thirty. इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आएगा four upon fifteen. Question three देखिए, a normal die is rolled, calculate the probability of the number on the uppermost face when it stop rolling will be. एक डाई जो है फेंकी जाती है, डाई जिसको डाइस भी हम बोलते हैं, उसको फेंकते हैं, तो हमें इन नंबर्स की Probability बतानी है कि अपर मोस्ट फेस पे आने की Probability इनकी क्या होगी। जब भी डाई को रोल्ड किया जाता है तो पॉसिबल आउटकम्स क्या होते हैं? वो वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है, फाइव आ सकता है, सिक्स आता है। तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितना होता है? सिक्स। देखो मैंने पहले और दूसरे क्वेश्चन में आपको अच्छे से लिखना सिखा दिया, यहाँ मैं आपको डायरेक्ट करके दूंगी क्योंकि वीडियो ना काफ़ी लंबी बन जाती है फिर, ओके। तो देखो फाइव एक बार आ सकता है, फेवरेबल आउटकम्स वन है और टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितनी है? सिक्स, इसलिए इसकी Probability होगी वन अपॉन सिक्स। अभी बी करते हैं, नॉट फाइव, मतलब फाइव ही नहीं आना चाहिए। और फेवरेबल आउटकम्स में क्या क्या काउंट होगा? One two three four six. Count करेंगे कितने नंबर हैं ये? फाइव। फेवरेबल आउटकम्स क्या है? फाइव। और टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स क्या है? सिक्स। इसलिए नॉट फाइव की Probability क्या हो गई? फाइव अपॉन सिक्स। और ये सिंप्लीफाई भी नहीं होता, इतना ही रहेगा। An odd number one two six में ओड नंबर कौन कौन से हैं? वन है, थ्री है, फाइव है। डाई में सिक्स तक के नंबर होते हैं ना, यहीं तक हमें काउंट करना है। तो ओड नंबर कितने हैं? थ्री। तो फेवरेबल आउटकम हमारे थ्री है और टोटल नंबर ऑफ आउटकम कितना है? सिक्स। थ्री अपॉन सिक्स, ये सिंप्लीफाई भी हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा वन अपॉन टू, इसकी Probability हो गई, ओके।
क्वेश्चन डी देखिए, a composite number. Composite number कौन सा होता है?
जो अपनी टेबल और वन की टेबल के अलावा किसी और टेबल में भी आता हो।
देखो टू अपनी और वन की टेबल में आता है तो टू कंपोजिट नंबर नहीं है, थ्री भी नहीं है, फोर। फोर देखो कंपोजिट नंबर है क्योंकि वो वन की टेबल में आता है, टू की टेबल में आता है और फोर की टेबल में आता है, इसलिए फोर कंपोजिट नंबर है। फाइव नहीं है क्योंकि फाइव सिर्फ वन की और अपनी टेबल में आता है। और सिक्स हमारा कंपोजिट नंबर है, ये टू की टेबल में भी आता है, थ्री की टेबल में भी आता है। यहाँ पे दो ही कंपोजिट नंबर है तो फेवरेबल आउटकम्स क्या है हमारे? टू, और total number of outcomes six, और इसका सिंप्लीफाई कर दें हम तो वन अपॉन थ्री हमारा आंसर आता है। क्वेश्चन ई देखिए, यहाँ पे दिया हुआ है अ थ्री और अ फोर, इन दोनों के ही चांस एक एक है, तो फेवरेबल आउटकम्स क्या हो गया? Two, total number of outcomes कितना हो गया? सिक्स, सिंप्लीफाई करेंगे तो वन अपॉन थ्री इसका आंसर आएगा। एफ देखिए, यहाँ पे वन टू थ्री फोर, चार नंबर आने के चांसेस चार ही है, तो यहाँ पे क्या आएगा इसकी Probability फोर अपॉन सिक्स, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो टू अपॉन थ्री आएगा। अच्छा क्वेश्चन ई देखिए, an even prime number, even number कौन कौन से होते हैं? टू फोर सिक्स, यही होते हैं। यहाँ पे साथ में दे रखा है प्राइम नंबर, इवन भी होना चाहिए और वो प्राइम नंबर भी होना चाहिए। तो फोर और सिक्स तो हमारे प्राइम नंबर है ही नहीं, ये तो कंपोजिट नंबर है। प्राइम नंबर क्या है? टू, क्योंकि टू सिर्फ अपनी टेबल में आता है और वन की टेबल में आता है। यहाँ हमारे पास फेवरेबल आउटकम्स कितना है? वन, तो इसकी Probability क्या होगी? One upon six. Question four देखिए, a card is chosen at random from the ordinary deck of playing card, what is the probability that. एक डेक ऑफ प्लेइंग कार्ड में से, मतलब एक ताश की गड्डी में से एक कार्ड जो है रैंडमली चूज किया जाता है, तो हमें इनकी Probability बतानी है। आप देखोगे कि एक डेक ऑफ कार्ड में चार ग्रुप में कार्ड्स होते हैं और हर ग्रुप में वन टू थर्टीन तक के कार्ड होते हैं। तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम कितने हो गए हमारे पास? फिफ्टी टू। सबसे पहले हम यही लिखेंगे, total number of outcome that is equal to fifty two. अभी ए पार्ट करते हैं हम, यहाँ पे हम लिखेंगे नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स।
देखो पहले वाले क्वेश्चन में हमें पूछा है डायमंड आने की Probability. मैंने आपको पहले ही बताया हर ग्रुप में थर्टीन कार्ड्स होते हैं, तो डायमंड आने की फेवरेबल आउटकम्स कितने हो गए? थर्टीन। ठीक है, अभी हम क्या बताएंगे? Probability किसकी बतानी है? डायमंड की। That is equal to favourable outcome कितना है हमारा? Thirteen upon fifty two. Total number of outcome आता है ना नीचे, थर्टीन की टेबल से काटेंगे, थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन फोर जा, तो इसकी Probability हमारे पास आ जाती है वन अपॉन फोर। देखो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स किसी में भी नहीं बदलेगा, सब में फिफ्टी टू ही रहेगा। बी वाला पार्ट करते हैं, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स इसमें क्या है? यहाँ हमसे पूछा गया है किंग के बारे में। हर ग्रुप में एक किंग होता है, तो टोटल कितने किंग हो गए? फोर। फेवरेबल आउटकम्स में क्या आएगा? फोर। अब हम Probability बताते हैं, यहाँ ब्रैकेट के अंदर लिख देंगे किंग की, that is equal to four upon fifty two. Four की टेबल से ये कट जाएगा, फोर वन जा फोर, फोर थर्टीन जा पे, तो वन अपॉन थर्टीन इसकी Probability आ जाती है। अभी हम सी क्वेश्चन करते हैं। यहाँ हमें पूछा गया है आ ब्लैक फोर, ब्लैक फोर आने की Probability बतानी है। देखो दो ग्रुप जो है रेड कलर की होती है, दो ब्लैक कलर की होती हैं, सभी में एक एक फोर होता है, बट हमें ब्लैक कलर के फोर काउंट करनी है। तो नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स कितना है? टू, क्योंकि दो ग्रुप के फोर ही ब्लैक कलर के होंगे। ठीक है, Probability of black four equal का साइन लगा के लिखेंगे। अच्छा, फेवरेबल आउटकम्स ऊपर आता है, बाहर से नीचे टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स। अब इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा वन अपॉन ट्वेंटी सिक्स। इसकी Probability क्या है? One upon twenty six. Question D करते हैं। इसमें हमें फेवरेबल आउटकम्स में क्या बताना है? सेवन जो कि हार्ट का होना चाहिए, हार्ट का सेवन ओनली वन होगा, इसलिए फेवरेबल आउटकम्स में वन लिखेंगे। यहाँ लिखेंगे सेवन ऑफ हार्ट। इसकी Probability क्या आएगी? देखो फेवरेबल आउटकम हमारा वन है upon total number of outcome कितना है? फिफ्टी टू। इसकी Probability बन गई वन अपॉन फिफ्टी टू।
इस वाली वीडियो में मैं आपको यहीं तक करवाऊंगी। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और शेयर करना। I will upload your next video soon. Till then bye bye, take care, stay connected.